से जुड़े हुए ऐसे परिवार जिस पर कि कई आरोप के आधार पर चार्ज सीट चार्ज सीटेड है। कि लोकनायक ने जिन मूल्यों को लेकर लड़ाई लड़ी, वैसे ही लोगों के साथ फिर आप मिलकर सरकार बनाने चले गए। जो राष्ट्रीय जनता दल है वो तो एक परिवार की पार्टी है। अब जगदानंद सिंह ऐसे लोग उन्हें पच नहीं रहे हैं क्योंकि वे लालू प्रसाद जी के परिवार के सदस्य नहीं हैं। तो जगदानंद बाबू को तो इस्तीफा देना चाहिए था। जगदानंद बाबू ऐसे कद्दावर नेता इतने दिनों तक वो राष्ट्रीय जनता दल में प्रताड़ित हो होते रहे। अभी तो दो ही विकेट गिरा है। अभी तो मुझे लगता है कि पूरे ओवर की समाप्ति तक कई विकेट गिरते हुए नजर आएंगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Bihar InShots, मैं आपके साथ प्रेमराज। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी फिर से बिहार दौरे पर आ रहे हैं और जो जेडीयू के लोग हैं वो तंज कसना शुरू कर दिए हैं कि गृह मंत्री जी विकास कितना किए हैं पहले वो देखिए। फिलहाल हम उस बात को चर्चा नहीं करेंगे। हमारे साथ पूर्व मुख्यमंत्री Tarkishore Prasad हैं, उनसे जुड़ेंगे और जानेंगे। सर, जेडीयू के लोग हैं तंज कसना शुरू कर दिए फिर से।
देखिए, जनता दल यूनाइटेड के पास कोई अब बिहार के विकास का न लक्ष्य है, देश की राजनीति के प्रति न कोई सोच। अब उसकी एक ही सोच है कि श्री नीतीश कुमार जी कैसे देश के वो प्रधानमंत्री बने, जबकि वो एक राज्य में भी अपनी सरकार बनाने की स्थिति में नहीं है। तो जो इतना छोटा दल हो, जो एक राज्य में सीमित हो, जब इतने बड़े ख्वाब देखता है तो स्वाभाविक है कि भारतीय जनता पार्टी ऐसे बड़े राजनीतिक दल के बड़े नेता का बिहार आगमन होगा तो स्वाभाविक है कि उनकी एक घबराहट होगी। कोई कि जानते हैं कि अमित शाह जी एक कद्दावर और देश के एक मजबूत नेता हैं और स्वाभाविक है कि उन्होंने जब धारा 370 को समाप्त करने का काम किया, राम जन्मभूमि के स्थान पर कैसे रामलला का मंदिर हो, मंदिर का निर्माण कार्य चल रहा है, जब राष्ट्रीय स्तर के इतने बड़े बड़े राष्ट्रीय अस्मिता से जुड़े हुए काम जब इनके नेतृत्व में, श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में चल रहा हो, तो स्वाभाविक है कि इनको तो घबराहट होगी ही। और सिताब दियारा जो लोकनायक जयप्रकाश नारायण की जन्मभूमि है, आज तक कभी उसके विकास के लिए कोई सोच नहीं थी और घबराहट में जल्दी से पुण्यतिथि के अवसर पर कुछ चीज़ों की घोषणाएं की गई, जबकि भारत की सरकार ने उसे राष्ट्रीय स्मारक के रूप में उस गांव को घोषित किया है। श्री अमित शाह जी कल उनके प्रतिमा का अनावरण करेंगे। एक बड़ा लोक नायक के निमित्त एक बड़ा कार्यक्रम है, तो स्वाभाविक है कि उनकी एक अपनी चिंता है, अपनी घबराहट है। और लोकनायक जयप्रकाश नारायण के आंदोलन के उपज के रूप में श्री लालू प्रसाद, श्री नीतीश कुमार जी ऐसे लोग रहे हैं। और लोकनायक जिन मूल्यों को लेकर उन्होंने छात्र आंदोलन की अगुवाई की और देश में बड़ा एक राजनीतिक परिवर्तन हुआ, सरकार बदल गई, तो पुनः फिर उसी भ्रष्टाचार से जुड़े हुए ऐसे परिवार जिस पर कि कई आरोप के आधार पर चार्जशीट चार्जशीटेड हैं और उनके साथ हाथ मिलाकर उन्होंने फिर सरकार बना ली। तो आखिर आप लोकनायक के साथ हैं, लेकिन लोकनायक ने जिन मूल्यों को लेकर लड़ाई लड़ी वैसे ही लोगों के साथ फिर आप मिलकर सरकार बनाने चले गए। तो तो लोकनायक के नीतियों का, लोकनायक ने जो आह्वान किया कि भ्रष्टाचार के खिलाफ व्यवस्था परिवर्तन के लिए लड़ाई लड़ेंगे, तो वो सारे मूल्य तो धरे के धरे रह गए।
सर एक सवाल है कि जब जब बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी गठबंधन के साथ सरकार बनवाए हैं, कहीं ना कहीं मीडिया रिपोर्ट्स के माने तो जगदानंद सिंह नाराज हो गए। कल राष्ट्रीय जनता दल थी आरजेडी का बैठक था दिल्ली में, वहाँ पे भी जगदानंद नहीं पहुँचे।
नहीं, आप तो देखिए, जो राष्ट्रीय जनता दल है वो तो एक परिवार की पार्टी है और आपने देखा होगा कि किस प्रकार से बिहार के एक बड़े नेता जो प्रदेश के अध्यक्ष हैं श्री जगदानंद सिंह जी, उन्होंने राष्ट्रीय कार्य समिति की बैठक का बहिष्कार किया। किस प्रकार से तेज प्रताप जी गुस्से में बाहर निकले और कई प्रकार के आरोप उन्होंने लगाए। तो जब जगदानंद सिंह ऐसे लोग उन्हें पच नहीं रहे हैं, क्योंकि वे लालू प्रसाद जी के परिवार के सदस्य नहीं हैं और राजनीतिक दृष्टि से जगता बाबू जब कोई बात कहते होंगे तो उन्हें बुरा लगता होगा और इसलिए वो नहीं चाहते हैं कि परिवार के बाहर के कोई लोग प्रदेश के अध्यक्ष के रूप में राष्ट्रीय जनता दल के लिए काम करें, इसलिए उन्हें हाशिए पर रख दिया गया है। जगता दो जगदानंद बाबू को तो इस्तीफा देना चाहिए था। जगदानंद बाबू ऐसे कद्दावर नेता इतने दिनों तक वो राष्ट्रीय जनता दल में प्रताड़ित हो, होते रहे, ये उनके लिए दुखद है। उनकी भी एक बिहार की राजनीति में उनकी अपनी एक, अपना एक अपनी एक छवि है। उस छवि का ख्याल करते हुए तो उन्हें अविलंब इस्तीफा देना चाहिए था।
सर एक आखिरी सवाल, दो ही महीने अढ़ाई महीने में सरकार बने हुए, दो मंत्री का इस्तीफा।
आप देख ही रहे हैं कि देखिए अभी जो महागठबंधन की सरकार श्री नीतीश कुमार जी के नेतृत्व में बनी है, उसमें कई मंत्रियों पर पूर्व से आरोप है और कई पर मुकदमे पूर्व से चल रहे हैं। स्वाभाविक है कि मंत्री बनने के बाद ये सारी चीज़ें लोगों के संज्ञान में लाया गया और जिस प्रकार से सुधाकर सिंह जी नाराज़ हुए, मुख्यमंत्री से नाराज़ होकर इस्तीफा दिए, कार्तिकेय सिंह चार सीटेड हैं, आज भी वो मोकामा में राष्ट्रीय जनता दल के उम्मीदवार के साथ चुनाव प्रचार में घूम रहे हैं। तो समझ सकते हैं और भी कई मंत्री हैं जिनके जिन पर आरोप है।
यानी और भी विकेट गिरेगा,
तो इस प्रकार के आरोपित अपराध का जिस पर आरोप हो और ऐसे मंत्री जब मंत्रिमंडल में शामिल हो तो इस तरह की बातें तो होती रहेगी। कई इस तरह के मंत्री को इस्तीफा देना ही पड़ेगा, क्योंकि बिहार कभी इस तरह के मंत्रियों को बर्दाश्त नहीं कर सकता।
यानी और भी विकेट गिरेगा अभी।
अभी तो दो ही विकेट गिरा है, अभी तो मुझे लगता है कि पूरे ओवर की समाप्ति तक कई विकेट गिरते हुए नजर आएंगे।
बिल्कुल, तो ये बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री Tarkishore Prasad थे। इन्होंने साफ तौर पर कहा कि ओवर की समाप्ति तक और भी विकेट गिरने के लिए मिलेगा और गिरते ही दिखेगा। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहें Bihar InShots के साथ। धन्यवाद।
से जुड़े हुए ऐसे परिवार जिस पर कि कई आरोप के आधार पर चार सीट चार सीटेड हैं। कि लोकनायक ने जिन मूल्यों को लेकर लड़ाई लड़ी वैसे ही लोगों के साथ फिर आप मिलकर सरकार बनाने चले गए। जो राष्ट्रीय जनता दल है वो तो एक परिवार की पार्टी है। जगदानंद सिंह ऐसे लोग उन्हें पच नहीं रहे हैं क्योंकि वे लालू प्रसाद जी के परिवार के सदस्य नहीं हैं। तो जगदानंद बाबू को तो इस्तीफा देना चाहिए था। जगदानंद बाबू ऐसे कद्दावर नेता इतने दिनों तक वो राष्ट्रीय जनता दल में प्रताड़ित हो होते रहे। अभी तो दो ही विकेट गिरा है, अभी तो मुझे लगता है कि पूरे ओवर की समाप्ति तक कई विकेट गिरते हुए नजर आएंगे।